नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अगर मेरे पास कोई एक रेखाखंड PQ है और मैं कहूँ कि ये रेखाखंड PQ R बिंदु पर एक कोण बना रही है तो इसका क्या आशय है, आइए समझें। तो इसका आशय ये है कि हम कोण बात कर रहे हैं PRQ की, क्योंकि PQ रेखाखंड ने R पे इस तरीके का एक कोण बनाया। अगर हम इसी स्थिति को एक वृत्त के साथ में जोड़ दें तो हमारे पास क्या बात बन जाती है कि PQ एक जीवा है जो कि R बिंदु पर एक कोण बना रही है। और साथ ही हम यहाँ पे देख सकते हैं कि PQ जीवा जो है वो एक कोण बना सकती है इस केंद्र पर भी, जो कि ये हो जाए। तो क्या हम कहेंगे कि ये कोण POQ जो है वो इस जीवा PQ ने केंद्र पर बनाया और जो कोण PRQ है वो इस जीवा PQ ने इस वृत्त पर किसी भी हिस्से पे बनाया, इस वृत्त के ऊपर किसी भी हिस्से पे बनाया। अब मैं आपको इससे संबंधित एक बहुत ही विशेष प्रमेय बताने वाली हूँ और प्रमेय कुछ इस अनुसार है कि एक वृत्त की बराबर जीवा उसके केंद्र पर बराबर कोण बनाती है। तो यहाँ पर हम जिन जीवाओं की बात कर रहे हैं, मान लीजिए कि वो हैं PQ और साथ में QR। और यहाँ पे जो प्रमेय है वो ये क्या कह रही है कि दो जीवा जो बराबर हैं, यानी कि PQ और QR यदि बराबर हैं तो फिर वो जो केंद्र पे कोण बना रही हैं वो भी बराबर होंगे। मतलब ये कोण और ये वाला जो कोण है वो बराबर होगा। आइए इसको सिद्ध करने का प्रयास करें। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये जो जीवाएँ हैं और जो कोण हमें सिद्ध करने हैं वो कौन-कौन से त्रिभुज में हैं। तो त्रिभुज ओ पी क्यू में हमको मिल जाएगा ये वाला कोण और त्रिभुज आर ओ क्यू में हमें मिल जाएगा दूसरा कोण। तो लिख लेते हैं त्रिभुज ओ पी क्यू एवं त्रिभुज आर ओ क्यू में अगर हम देखें तो हमें क्या-क्या बातें यहाँ पे देखने को मिलती हैं कि पी क्यू जो जीवा है वो आर क्यू जीवा के बराबर है, ऐसा हमें प्रश्न में दिया गया है। क्या दिया गया है कि ये दोनों जीवाओं की लंबाई यदि बराबर है तो सिद्ध कीजिए कि इनके द्वारा जो कोण केंद्र पे बनाए जा रहे हैं उनका भी मान बराबर होगा, यानी कि ये दोनों बातें तो बराबर हो गई। साथ ही आप देख सकते हैं कि ओ क्यू जो है वो उभयनिष्ठ है, यानी ओ क्यू बराबर ओ क्यू है, क्योंकि हम यहाँ पे आकृति से ही देख सकते हैं कि ये उभयनिष्ठ या फिर कह लें कि दोनों त्रिभुजों की एक समान भुजा है। साथ ही आप अगर तीसरी की बात करें तो ये वाली बात हो गई, तीसरी की बात करें तो ओ पी और ओ आर भी बराबर होंगे। क्या आप इसके बारे में मुझे कारण बता सकते हैं? और कारण ये है कि ये दोनों ही एक ही वृत्त की त्रिज्या है। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा कि त्रिज्या होने की वजह से ये दोनों भी भुजाएँ बराबर हो जाएँगी। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कसौटी एस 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 के प्रयोग से, एस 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 के प्रयोग से हमें क्या पता चला कि ये दोनों जो त्रिभुज हैं, यानी कि त्रिभुज ओ पी क्यू, वो सर्वांग सम हो गए त्रिभुज आर ओ क्यू के। और हमें मालूम है कि दो त्रिभुज जो कि सर्वांग सम होंगे उनके संगत भाग भी बराबर होंगे, इसलिए कोण पी ओ क्यू कोण आर ओ क्यू के बराबर हो जाएगा। और कारण क्या है? संगत भाग सर्वांग सम त्रिभुजों का। तो इस प्रकार से हमने क्या सिद्ध कर लिया कि एक वृत्त की बराबर जीवा उसके कोण भी बराबर बनाती है, केंद्र पे कोण भी बराबर बनाती है। और मैं आपको बताऊँ कि इसका विलोम कथन भी सत्य होगा। तो विलोम कथन क्या है कि यदि एक वृत्त की दो जीवा केंद्र पर परस्पर बराबर कोण संचित करती हैं तो दोनों जीवाओं की लंबाई बराबर होगी। तो यदि अगर मैं आपको यहाँ पे तुलना करके पहले वाला ही चित्र एक बार दिखाऊं जिसमें हमने यहाँ पे ये सिद्ध करने का प्रयास किया था, तो मैं आपको बताती हूँ कि इस दिए गई बातों में और पुरानी जो दी गई बातें हैं उनमें क्या अंतर है।
अब हमसे ये कहा जा रहा है कि यदि एक वृत्त की दो जीवाएँ केंद्र पर परस्पर बराबर कोण संचित करती हैं, मतलब आपको दे दिया गया कि कोण आर ओ क्यू बराबर है कोण पी ओ क्यू के, तो आपको सिद्ध क्या करना है कि दोनों जीवाओं की लंबाई बराबर है, यानी कि आपको आर क्यू और पी क्यू को यहाँ पे सिद्ध करना है कि लंबाई बराबर है। अब देखिए हम इसको कैसे समझ सकते हैं कि आपके पास ये वाली बात यहाँ पे नहीं दी गई है कि ये दोनों जो भुजाएँ हैं वो बराबर हैं, परंतु आप देख सकते हैं कि ये और ये बराबर होगी, त्रिज्या होने की वजह से ये उभयनिष्ठ होगी और अब ये कोण भी बराबर हैं, तो सर्वांग सम तो ये त्रिभुज अभी भी हैं, मगर इनके लिए जो कसौटी आप प्रयोग करेंगे वो अब कौन सी हो जाएगी, भुजा कोण भुजा, और इसकी मदद से आप ये सिद्ध कर लेंगे कि ये वाली जो भुजा है और ये वाली जो भुजा है वो संगत भुजा होने के नाते बराबर हो जाएँगी। ठीक है, तो ये मैं आपके लिए एक अभ्यास के रूप में छोड़ रही हूँ कि इस वाले प्रमेय का भी आप सिद्धिकरण स्वयं ही कर लें।